नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है KP और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel. Thank you very much, आपने बहुत कम दिनों में मुझे जो प्यार दिया है और कुक विथ मी में आप सभी का स्वागत है। मेरा चैनल पे जो भी आ, आज नए आए हुए हैं उन सबको मेरा नमस्ते और प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को दबा दीजिएगा ताकि मैं थोड़ा मोटिवेट हूँ और ऐसे ऐसे वीडियो आपके लिए लेके आऊँ। सो, फ़िलहाल आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं इसे बहुत सारा नाम है इसका। जैसे कि मैं उड़िया लैंग्वेज से बिलोंग करता हूँ और मेरा उड़ीसा में इसे पालुओ कहा जाता है और जैसे Hindi में लेकिन इसका नाम Tikhor है, Bengali में Tikhur कहा जाता है, वैसे ही इसका Telugu में भी बहुत सारा नाम है, लेकिन English वाला जो नाम है इसे Arrowroot कहा जाता है, Arrowroot. ओके, सो ये ज़्यादातर मैं भुवनेश्वर में रहता हूँ, उड़ीसा का भुवनेश्वर में रहता हूँ जो कि स्टेट कैपिटल है और इसके आसपास में ये पाया जाता है सितंबर लास्ट, अक्टूबर और नवंबर के बीच में। ये बहुत सारे बहुत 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 सारे मिल जाता है और जिसमें कि देखा जाता है कि ये मैं जब लेके आया था तो ये चालीस रुपया केजी था। सो मैं आधा किलो लेके आया था तो फिर बीस रुपया आया था और बीस रुपये में मेरा ये रूट आठ से नौ पीस हुआ था। सो और ये बहुत सारा हेल्थ बेनिफिट भी है इस Arrowroot में, इसे Palua भी कहा जाता है। तो इसको कैसे पकाया जाता है मैं उसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी दूंगा। जैसे कि उड़ीसा में बहुत सारे बहुत स्टाइल में इसे बनाया जाता है, इसको खीर भी बनाया जाता है, लेकिन मैं आपको एक आज चटपटा recipe बनाऊंगा जो कि बहुत ही कम समय में आपके पास हो जाए और आपको भी मज़ा आए, रोटी के साथ चावल के साथ खाने में मज़ा आए। इसका हेल्थ बेनिफिट बहुत है, जो कि साइंटिफिक रीजन से कहा जाता है कि ये ऑल ओवर the world बहुत ज़्यादा पाया जाता है, अफ्रीका में, इंडिया में, और इसको खाना भी बहुत सारे जानते हैं। सो ये सर्कुलेशन इश्यूज जो रहता है बॉडी में, इसको खाने से ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। आपका इम्यून फंक्शन को बूस्ट करेगा, ये मेटाबॉलिक प्रोसेस को बूस्ट करेगा, हार्ट हेल्थ रखेगा, सेफ फॉर इन्फेंट्स रखेगा और weight loss में भी ये आपको सहायता करेगा। सो, और सारा मेडिकल मेडिकल साइंस में देखा जाए तो फिर ट्रीट्स यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को भी आपको अच्छा करेगा, स्टोमक कंसर्न्स भी ठीक रहेगा, फाइट्स फूडबर्न पैथोजेंस, और ये आपके बॉडी को ग्रोथ और डेवलपमेंट पे भी हेल्प करेगा। सो, ये Arrowroot को जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, मैं इसके ऊपर में एक पतला सा छिलका रहता है और छिलके को हल्के हाथों से निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, तो छुरी की सहायता से आप इसे निकाल दीजिए एक एक करके, और उल्टी तरफ से अगर आप निकालोगे इसे तो निकल जाएगा आराम से। इसके बाद इसको अंदर से देखा जाएगा तो ये पूरा एकदम वाइट रहता है, थोड़ा येलोइश भी रहता है, थोड़ा सा येलोइश। ये अक्टूबर महीने में जब जब नए नए निकलता है तो फिर ये थोड़ा सा बहुत ज़्यादा वाइट दिखता है और धीरे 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 ये थोड़ा येलोइश भी मिलता है। सो येलो हो या वाइट हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे खा सकते हैं। जैसे कि मैं ये ले रहा हूँ ढाई सौ ग्राम करीब मैं लिया हूँ, जिसमें मेरा चार Arrowroot है, Palua है। इसको बनाने के लिए बस क्या करना है, मैं इसका छिलका निकाल दिया, दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा सा काट लिया। अब ये इस इन चारों को अच्छी तरह धोना पड़ेगा क्योंकि ये मट्टी लगा रहता है, तो मट्टी को निकालना पड़ेगा। मट्टी निकालने के लिए मैं जा रहा हूँ और मट्टी निकालने के लिए कुछ नहीं, सिंपल आप पानी का नल चला दीजिए और धो लीजिए एक एक करके, या एक ही साथ चारों को भी धो लीजिए। मट्टी निकाल दीजिए अच्छी तरह से, खूब अच्छी तरह से धोने के बाद इसे ले आइए। अब इसे काटते हैं, हम्म, ठीक है। अभी आप दो तरह से काट सकते हैं, आप तो चाहे गोल गोल काट सकते हैं, गोल काटना थोड़ा इजी रहता है, लेकिन मैं इसे थोड़ा लंबा काटूंगा। तो इसके लिए मैं क्या, ये करीब करीब पाँच से छः इंच के आकार में मैंने काट लिया और हर पीस को मैं चार चार पीस, जो थोड़ा मोटा है उसे थोड़ा छः पीस कर रहा हूँ। जैसे कि देख रहे हैं आप स्क्रीन पर, ये चार पीस कर दिया मैंने और पानी में डाल दिया। आप भी पानी में डाल सकते हैं इसे धोने के लिए। और आप पानी में जब डालेंगे इसे, आप देखेंगे कि ये, अरे मेरा हाथ पे लग गया छुरी। हाँ, थोड़ी सावधानी बरतना भी ज़रूरी है। हाँ हाँ सो फ़िलहाल मैं इसे काट लेता हूँ अच्छी तरह से। और इसके साथ आप देख रहे हैं मेरे मेरे साथ एक प्याज भी है। सो मैं प्याज लेके इसके काम बढ़ाऊँगा। सो फ़िलहाल छुरी में थोड़ा अच्छा धार होना चाहिए। और ये जो देख रहे हैं आप, मैं इसको अच्छी तरह से काटने के बाद, ये जब आप पानी में डालोगे काटने के बाद तो आपको लगेगा इसका थोड़ा सा वाइट powder भी आपके पानी के साथ बहता जा रहा है। सो उसके लिए भी कोई चिंता करने की बात नहीं है। आ, मेरे पीछे से कुछ आवाज़ देख रहे होंगे आप, सो ये होता है, ये तो बैचलर्स किचन है, तो बैचलर्स में तो और थोड़े बैचलर्स भी हैं, तो थोड़े थोड़े बैचलर्स के साथ आप <laughs> छेड़खानी भी तो रहती है। और ये खाना ज़रूरी है, मैं बोलता हूँ कि इसको खाना चाहिए क्योंकि इसमें आपको बहुत सारा हेल्थ बेनिफिट्स है और इसको खाना कोई परेशानी भी नहीं है। ये मिल जाता है उड़ीसा में, हर हर कहीं पे मिल जाता है। फ़िलहाल ईस्टर्न उड़ीसा में ज़्यादातर पाया जाता है। सो, मेरे तीन कट चुके हैं, ये चौथा वाला जो कि थोड़ा बड़ा था तो इसको मैं अच्छी तरह से काट रहा हूँ और इसके अंदर से सो ये देख रहे हैं आप, मैं काटता गया काटता गया काटता गया। हाँ वीडियो थोड़ा लंबा हो गया हाँ, क्योंकि मैं अच्छी तरह काटना दिखा रहा हूँ आपको और थोड़ा स्पीड भी कर रहा हूँ। तो ताकि आपको पूरी जानकारी मिले, पूरी समझदारी मिले और ये मेरा आखिरी पीस था। तो आखिरी पीस को मैंने काट दिया है। अब काटूँगा एक बड़ा वाला प्याज, बड़ा वाला प्याज ले आऊँ। इसको प्याज को तो छिलका कैसे निकालता है ये तो आपको पता ही है, इसको तो मेरे को बताना नहीं पड़ेगा। और ये मैं वेस्टर्न उड़ीसा में भी पाया जाता है, लेकिन इसको वहाँ पे ज़्यादातर खीर बनाया जाता है। लेकिन ऐसे देखिए मैंने प्याज को अच्छी तरह काट लिया। ये मैं रखा हूँ प्याज का छिलका ना उड़े, ऊपर में फ़ैन चलता है। आप भी वैसा कर सकते हैं, एक कटोरा में कुछ पानी ले लीजिए और सारे छिलके को वहाँ पे डालिए ताकि वो उड़ेगा नहीं, इधर उधर नहीं मिलेगा। सो प्याज को थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटिए, थोड़ा मोटा मोटा, ताकि इसका टेस्ट आए इस भुजिया के साथ। सो इसे कहते हैं PALUA BHAJA, हाँ ठीक है। और प्याज को मोटा मोटा काटिए, ज़्यादा मोटा नहीं, करीब आप एक से दो सेंटीमीटर के अंदर ही काटिए और लंबा ही काटिए, उसको छोटा मत कीजिए। और ये तो सबको पता है, हरी मिर्च, आ, आ, मैं चार हरी मिर्च लिया हूँ, ठीक है, चार हरी मिर्च। ये हो गया मेरा सारा कट के रेडी। अभी चलो इसको बनाने चलते हैं। ये हो गया प्याज, मिर्ची और पालू। अब गैस का स्टोव ऑन कीजिए, कढ़ाई डालिए, घर पे जो कढ़ाई है वही कढ़ाई को डालिए। और मैं इसमें यूज़ करूँगा सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल डाला मैं, करीब दो से तीन बड़ी चम्मच। उसके बाद डालूँगा फुटन, जो कि उड़ीसा में और बंगाल में भी कहा जाता है पंच फुटन। इसमें पांच फोड़न, ये पांच फोड़न ये ईस्टर्न उड़ीसा का एक प्रमुख फोड़न है, इसको ज़्यादातर दाल में यूज़ किया जाता है। अब लिया दो सूखी मिर्च, सूखी मिर्ची डाला तेल में, खुशबू अच्छी आती है। जब सरसों का तेल गर्म हो जाए उसमें थोड़ा अगर दो सूखी मिर्च डाला जाए तो खुशबू बड़ी अच्छी आती है और आपका टेस्ट भी बढ़ जाता है। मैं ज़्यादातर इसमें मसाला कुछ नहीं यूज़ कर रहा हूँ, सिंपल इजी वे में कैसे बनाया जाए वही बता रहा हूँ। PALUA BHAJA के लिए बस आपको पालू को अच्छी तरह धो ले, काट ले। अब लिया फोड़न, जिसके बारे में बता रहा था मैं। इसमें रहता है सौंफ, मेथी, सरो सरसों रहता है, तीन हो गया, काला जीरा रहता है और पतली जीरा रहता है। सो पांच फोड़न इसमें मिलाया जाता है और एक ही एक ही साथ ये डाल डाल फोड़ा जाता है। अब वो फोड़ने के बाद वो थोड़ा फूटने के बाद अब सारा प्याज डाल दिया, कच्ची मिर्च भी डाल दिया। अब प्याज को हल्की गोल्डन ब्राउन होने तक उसे पकाते हैं।
सो ये गोल्डन ब्राउन हो गया, चल रहा है। और ये गोल्डन ब्राउन होने तक आप देख रहे हैं, ये मैंने बना दिया है थोड़ा। ये पहले तो प्याज डालने के बाद वो थोड़ा वाइट होगा, फिर उसके बाद ब्राउनीज आएगा। सो गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसे पका रहा हूँ। अब गोल्डन ब्राउन होने लगा है। जब गोल्डन ब्राउन हो जाए, इसको थोड़ा बनाने दीजिए, बनने दीजिए। ये देखिए अभी थोड़ा गोल्डन गोल्डन दिखने लगा है, ठीक है। ये और थोड़ा बाकी है। अभी मैं इसमें सिंपली जो PALUA धो के रखे थे, आप पानी में डाले हुए थे, वहाँ से छानिए, निकालिए और डालिए कढ़ाई पर, ठीक है। कढ़ाई पर डाल दिए। आप इसे अच्छी तरह से करतूल में हिलाइए, मतलब थोड़ा मिला दीजिए अच्छी तरह से, ताकि प्याज और PALUA अच्छी तरह मिल जाए। या तो बोले तो Tikhur, TIKHOR, TIKHOR, Tikhur, ये दोनों नाम है। इसमें डाल रहा हूँ मैं थोड़ा सा हल्दी powder. ये हल्दी powder ये करीब करीब आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा, और डाला स्वाद अनुसार नमक। ये देखिए खाना बनाना एक अंदाज का चीज़ होता है। और ये मैं थोड़ा डाला चिकन मसाला, ये हर बैचलर्स किचन में पाया जाता है। कुछ हो ना हो चिकन मसाला ज़रूर रहता है। और चिकन मसाला थोड़ा सा डाला। आ, कोई भी चिकन मसाला आप ले सकते हैं। मैं भी एक ब्रांड का चिकन मसाला मेरे घर पे था, मैं वो डाल दिया थोड़ा सा, करीब एक चम्मच के करीब। और अब उसे थोड़ा सा अच्छी तरह मिला के ढक देते हैं। दो से तीन मिनट के बाद उसे ढकने के बाद निकालिए और फिर से थोड़ा सा मिलाइए, ताकि आपका जो हल्दी है, चिकन मसाला है, नमक है, वो सारा चारों तरफ लग जाए। और ये बहुत ही टेस्टी होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ। और ये बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट के साथ ये सीजनल फ्रूट है। सो सीजनल फ्रूट है तो सीजनल में अगर आपको मिल रहा है तो फिर आपको इसको खाइएगा ज़रूर। और बहुत सारे लोग इसे देखते हैं दुकान में, बनाने का कैसे बनता है, कैसे बनाएं, ये सोच के लाते नहीं है। तो आप इसे लाइएगा ज़रूर, बनाइएगा, बहुत ही इजी है। देखिए मैंने कुछ मसाला नहीं डाला, चिकन मसाला, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा चूल्हा बढ़ा सकते हैं आप, थोड़ा लो फ्लेम। और मैं थोड़ा ढक रहा हूँ, दो तीन दो तीन मिनट बाद निकालता हूँ और फिर थोड़ा सा चलाता हूँ और कुछ समय बाद देखिएगा आपका ये पूरा पूरी तैयार हो जाएगा। तो फ़िलहाल मैं ऐसी कुछ ना कुछ आपके लिए बनाते रहूँगा और जो कि हर कोई बैचलर्स किचन में बनाना चाहता है उसी तरह का मैं कुछ ना कुछ बनाऊंगा आपके लिए। आप बनाइएगा, खाइएगा, टेस्ट कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिएगा कि आपको ये कैसा लगा, इसका टेस्ट आपको कैसा लगा, प्लीज़ लिखिएगा। देखिए लड़कियां तो खाना बनाती है और आपको यूट्यूब में डाल के भी देती है और मैं भी सीखता हूँ उनसे और मैं भी आपको सिखाऊंगा, क्योंकि बैचलर्स किचन में हर चीज़ मिलना चाहिए। सो बैचलर्स किचन में आपको बहुत सारे चीज़ दिखना चाहिए। तो देखिए ये थोड़ा ढकने के बाद थोड़ा थोड़ा वाफ निकल के इसका जो ढक्कन है, ढक्कन पे लग चुका है, तो पता चल रहा है कि ये अच्छी तरह पक रहा है। सो मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि ये बहुत सारे मेडिकल बेनिफिट है। देखिए आपको सर्कुलेशन इश्यूज जो भी है वो सारा प्रॉब्लम सॉल्व होएगा, आपका बूस्ट इम्यूनिटी फंक्शन जो है उसको बूस्ट करेगा ये। सो और बहुत ही बड़ी बात होती है कि आप जो सोच रहे हैं उसी हिसाब से ये काम भी करेगा। ये देखिए निकल चुका है, हाय ये पीला पीला हो चुका है, हल्दी के साथ ये हल्दी हो चुका है। अब आपका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो भी होगा वो प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। हाँ, अगर ये सारे चीज़ है, खाली सिर्फ ये खाने से नहीं होगा, आपको दवाई भी खाना पड़ेगा, उसके लिए आपको डॉक्टर से मिलना पड़ेगा, डॉक्टर से मिलिए। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि हर बीमारी का इलाज होता है, सो इलाज के लिए आप डॉक्टर के पास जाए, खुद डॉक्टर ना बने। ये मेरी सलाह है आपसे, रिक्वेस्ट है आपसे। और मैं बताऊंगा आपको कि देखिए ये करीब करीब मेरा तैयार होके आ रहा है। थोड़ा सा तेल मेरा ज़्यादा हो गया था तो तेल देख के डालिएगा। अब करीब करीब मेरा PALUA BHAJA इन Odia, PALUA BHAJA रेडी है, ठीक है। और अभी ऑलमोस्ट देखिए उसमें से एक पपड़ी सा आ जाएगा, एक थोड़ा थोड़ा खुशबू भी आने लगा, बड़ी हाय बड़ी अच्छी खुशबू है। सो ये थोड़ा लाल, थोड़ा पीला, थोड़ा सफ़ेद, इस टाइप के कलर्स में दिखेगा। ये आपके प्लेट में भी बहुत खूबसूरत लगेगा, आपको हेल्थ बेनिफिट भी है। और इसको आप दूसरी तरह भी बना सकते हैं, आप गोल गोल करके भी आप डालमा में डाल सकते हैं। Odia का एक डालमा होता है तो डाल पे भी डाल सकते हैं, डालमा में भी डाल सकते हैं, डायरेक्ट खा सकते हैं। तो ये मेरा तैयार है, एकदम मस्त फर्स्ट क्लास।
हाँ, एकदम फर्स्ट क्लास। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सबके साथ कीजिएगा। Thank you very much. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। Bye bye, take care, love you all.